जय श्री राम, सबको प्रणाम। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं प्रकाश के अपवर्तन के बारे में। और पिछले वाले वीडियो में हम लोग परावर्तन के बारे में समझ चुके थे। अगर उस वाली वीडियो को नहीं देखे हैं तो जा कर के देख लीजिए। आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है। हाथ जोड़ने का मतलब ये है कि लोग आगे बढ़ते हैं, इसीलिए लोग हाथ जोड़ते हैं। उनके पास कुछ न कुछ मजबूरी होता है। मेरे पास भी मजबूरी है, ठीक ना। जा कर के देख लीजिए, नहीं देखिएगा कोई बात नहीं, क्या करेंगे, हाथ ऐसे कर देंगे। समझ रहे बात को? तो चलिए मजाक होते रहेगी। हम लोग चलिए समझते हैं प्रकाश के अपवर्तन को। कुछ ही समझेंगे बाबू, प्रकाश के अपवर्तन। प्रकाश, ध्यान दीजिएगा, प्रकाश का अपवर्तन, ध्यान दीजिएगा, गौर से देखिएगा, समझ में आवेगा। थोड़ा दूर मोबाइल करके ऐसे ना सटा के, ठीक है ना, ना तो आँख पर जोड़ पड़ेगा। अगर आँख पर जोड़ पड़ेगा बाबू तभी शादी ना विवाह हुआ है, दिक्कत वाली बात ना है, है ना। चलिए तो हम लोग समझते हैं प्रकाश का अपवर्तन के बारे में। देखिए प्रकाश का अपवर्तन क्या है, एकदम सिंपल में समझिए। जैसे कि आज के ट्रेंड गर्लफ्रेंड होती है, वैसे ही प्रकाश का अपवर्तन है। जैसे ही मौका मिला खसक दिया, तिरछे गली मार दिया। समझ रहे बात को, समझ रहे बात को? जैसे कि आज की गर्लफ्रेंड क्या चीज़ है, तुम्हारे पास अगर मनी है ना बाबू तब तुम्हारे साथ रहेगी। अगर तुम्हारे पास मनी खत्म, दूसरा कोई मिल गया मनी वाला, बस उसके पास चल गई, तुम हाय हाय करते रह जाओ ऐसे ही। समझ गए? उस सब पर ध्यान मत दीजिए, ठीक ना, पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दीजिए। तो देखिए प्रकाश का अपवर्तन समझने के लिए बाबू सबसे पहले एक लाइन पारना होगा, इसको रेखा भी बोलते हैं लाइन को, ठीक है। कोई दिक्कत वाली बात हो रहा है जी, कुछ कष्ट हो रहा है, दुख हो रहा है, तकलीफ हो रहा है, हमसे बोलिए। बोलिएगा कैसे? कमेंट करके। तो हम बोलते हैं जी आपको तक आवाज़ चल जाता है, आप बोलिएगा हम तक हमको तक आवाज़ नहीं आवेगा। दिल से दिल का कनेक्शन है आपको हमारे बीच, समझ गए? चलिए समझते हैं। देखो बाबू ये वायु है, ठीक है जी, क्या चाहिए बाबू? वायु। वायु मतलब समझते हैं हवा, ये तो पता ना है, हवा लिए ना जी। अब इसमें चाहे जे चीज मिलल रहे, लेकिन हवा हवा होता है, समझ गए। हवा ना चलेगा तो फिर दवा पता चल जाएगा, है ना। चलिए तो प्रकाश का अपवर्तन क्या चीज है, ये वायु है ऊपर में और नीचे में कांच है, कांच, ध्यान दीजिएगा, ऊपर में वायु है, नीचे में कांच है। समझिए, समझिए अपवर्तन को, वरना दिक्कत होगा बाबू, समझ गए। चलिए समझते हैं। देखिए क्या चीज होता है बाबू, इधर से कोई प्रकाश आई, इससे टकराई, तो हम लोग पर, प्रकाश में हम लोग पढ़े हैं परावर्तन में कि जब प्रकाश की किरण किसी सतह पर टकराता है तो टकराता है तो कुछ हो जाता है, वापस लौट जाता है। लेकिन इसमें कुछ होगा बाबू, ठीक है। देखिए कुछ प्रकाश तो वापस इधर लौटेगा, कुछ कुछ, समझ गए, लेकिन कुछ इधर आ जाएगा, समझ रहे हैं, कुछ इससे पार हो जाएगा। तो देखो ये माध्यम एक हो गया, ये पहला माध्यम। पहला माध्यम तो ये है कि हवा में प्रकाश गया, ठीक है। दूसरा माध्यम तो ये है कि हवा से गया कहाँ, कांच में प्रकाश, समझ गए। तो जब पहला माध्यम से दूसरा माध्यम में प्रकाश जाती है, जाती है तो वह सीधे ना होकर थोड़ा सा टेढ़ा हो जाता है, यानी कि दूसरे तरफ मुड़ जाता है। इसी घटना को बोलते हैं प्रकाश का अपवर्तन। मतलब समझें, जैसे कि अगर तुमको कोई गर्लफ्रेंड है और वो छोड़कर चल गई, अगर वो कहीं बाजार जा रही है, तुम सामने नजर आ गए तो वो तुम्हारे सामने ना आकर बिचली गली से या कोली से ऐसे ऐसे निकल जाएगी चुपके से, कि भले ना वो हमको देख ले, अब पैसा जो दिए हैं वो वापस मांग ले। बड़ी तेज होती है जी लड़की लोग, है ना। चलिए ऐसा ही आगे बढ़ गई। चलिए ध्यान दीजिएगा। तो पहला माध्यम से प्रकाश आया, आया तो सही, लेकिन इधर से भी कुछ लौटता है, ऐसा बात नहीं है कि पूरा के पूरा इधर ही से गुजर जाएगा। तो इधर से थोड़ा सा इधर मुड़ जाता है, मुड़ जाता है। इसी घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। अब देखो अगर हम पार दें इसे तो ये अभिलंब है बाबू, ये काची है बाबू, अभिलंब काची है जी, अभिलंब। अब देखो जो किरण आती है उसे कुछ बोलते हैं, उसे कुछ बोलते हैं आपतित, आपतित किरण। ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। और जो किरण लौटती है उसे परावर्तित किरण बोलते हैं, पढ़ाए पीछे भी। लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज हो जाएगा बाबू कि इधर ही मुड़ा ना, तो इसको बोलते हैं अपवर्तित किरण, अपवर्तित किरण, किरण। समझ में आया? समझ में आया कि किसको बोलते हैं प्रकाश का अपवर्तन? मतलब कि बाबू जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वह मुड़ जाती है, ठीक है, बिछड़ जाती है। इसी घटना को बोलते हैं दिल में चोट लगना। मतलब कि कोई अगर तुमको छोड़कर चल गई तो दिल में चोट लगेगा ना जी, बिछड़ गई।
तो इसी घटना को बोलते हैं दिल में चोट लगना। समझ गए बात को? हाँ, तो इसी घटना को जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वह कुछ मुड़ जाती है, वह मुड़ जाती है, इसी घटना को बोलते हैं प्रकाश का अपवर्तन। तो आशा करते हैं आप लोग को समझ में आया होगा, ठीक ना। देखो बाबू, छोटा छोटा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि लाइन, गांव देहात में लाइन जो होता है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में कटती है, ठीक ना। तो छोटा छोटा वीडियो से हम आप लोग के समझाने का कोशिश कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं होता है कि हम छोटा छोटा वीडियो बना करके आप लोग को ठग रहे हैं, ठीक ना। ऐसे तो अगर हकीकत बात बोला जाए तो ठग तो नहीं रहे हैं, लेकिन पैसा कमा सकते हैं अगर आप लोग हेल्प कीजिएगा तो। और हमने एक ख्वाहिश रखा है बाबू कि अगर यूट्यूब से जो भी आमदनी आवेगा, जो भी आमदनी आवेगा, जैसे मान लिया जाए सौ रुपये आमदनी आया यूट्यूब से, तो उसमें दम हकीकत बोल रहे, मजाक वाली बात नहीं बोल रहे, तो सौ रुपये आमदनी आया बाबू तो उसमें से मात्र हम तीस रुपये रखेंगे, लेकिन सत्तर रुपये जो बचेगा वो आप लोग के ऊपर खर्च किया जाएगा, ठीक ना। और एक बात हमेशा याद रखना बाबू, यूट्यूब पर लोग बोलते हैं, ऐसा बात नहीं है कि अगर फेमस हो जाता है तो उसमें घमंड आ जाता है। हाँ आता है, बिल्कुल हम मानते हैं, ऐसा बात नहीं है। कितने लोग को, लोगों को देखे हैं कि उनमें घमंड आया है, ऐसा बात नहीं है। लेकिन हम एक ऐसे मिट्टी के बने हैं कि जो अथी एक मट्टी के नाम जानते हैं, घिसटाही मट्टी, हम लोग के गांव देहात में होता, चिपक जाएगा ना कस के, कस के हाथों में चिपक गया ना तो रगड़ते रहो, छूटने में बहुत समय लगता, उस मट्टी से बने, ठीक ना। तो ऐसा बात नहीं है कि हमको में कोई घमंड आवेगा, भगवान न करे, श्री राम जी न करें कि हमको में कोई घमंड आवे। हमेशा ही आप लोग को मदद करते रहेंगे, करते हैं, करते थे, करते रहेंगे। एक बात दम हमेशा याद रखिएगा, ये नहीं कि मतलब यूट्यूब पे अगर थोड़ा सा अगर पैसा वैसा कमाने लगे हैं तो हम ये हो गए हैं वो हो गए हैं, ऐसा बात हमको में नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। एक बार प्लीज़ हम पे विश्वास करके देखिए, ठीक ना, हमको आगे बढ़ा करके देखिए, समझें। चलिए चलिए बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।